हेलो एब्रीवान कैसे हैं आप सब तो आज के व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपना डेली का क्लेनिंग और डस्टिंग रूटीन और एक साइड हम और्गिनाइज करने वाले अपने ड्रेसिंग टेबल की और थर्ड पार्ट में हम आपको दिखाएंगे कि हम अपने आपको थोड़ा बहुत पैंपर भी कर सकते हैं जिसमें एक प्रोड़क्ट का मैं रिव्यू देने वाली हूँ तो मेरा भी यही मानना है कि सबसे पहले आप लोग उठते ही बेड लगाएं जो कि मैं क्लीनिक जाने से पहले जरूर करती हूँ लेकिन मैं उठते तो नहीं कर सकती है काम क्यूंकि मेरी बेटी बद छोटी है तो वो लेट तक सोती है थोड़ा सा तो ये काम मेरा तब होता है जब मैं सारा कुछन वगेरा कंप्लीट कर देती हूँ उसके बाद मैं ये बेड ठीक करती हूँ अब बेड का काम हो जाता है तो मुझे लगता है कि मेरा रूम पूरा क्लीन है आपको भी ऐसा लगता होगा कि ऐसा सैटिसफेक्शन फीलिंग भी आती है मन में कि हाँ हमारा बेड ठीक है है ना ये करने के बाद मेरा पास इतना टाइम नहीं होता है कि मैं अपनी डस्टिंग करूँ क्लीनिक से आने के बाद ही मैं अपने जो भी मेरा क्लीनिंग का रूटीन होता है जो भी मेरे घर के अपने काम होते हैं लाइक डस्टिंग करना किसी चीज़ को और्गिनाईज करना कुछ भी वो सब मैं तभी आफ्टरनून में करती हूँ तो ये कुछ dusters है जो मैं अपने साथ handy रखती हूँ clean करने के लिए daily dusting के लिए तो क्योंकि एक dusters से तो होने ही पाता है कभी-कभी इतनी धूल होती है जैसे मेरा बहार का area open है तो काफी dust आती है summer's में specially तो जो डेली में मैं include करती है like sofa हो गए table हो गई side tables हो गई bed हो गया study table हो गई तो ये सारी चीज़े हम डेली dusting में include करती हूँ लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जैसे मैं daily dusting कर रही हूँ और मुझे लगता है कि ये जब cleaning मांग रही है तो इसके साथ में वह चीज़ एक दो चीज़े include कर लेती हूँ like ये shelf इसको तीन चाह दिन जब हो जाते हैं तो ये बाहर की तरफ है तो इसमें dust आ जाती है तो इसको मैं अच्छे से clean तब करती हूँ daily में मैं इसको include नहीं करती हूँ और ये possible भी नहीं है थोड़ा मेरे लिए क्योंकि इसको थोड़ा सा ये wall पे जो भी आपकी चीज़े डेकॉर आइटम्स हैं वो आप daily clean नहीं कर पाते हो हर चीज़ अगर आप clean करने लग गए तो बहुत time जाएगा तो इस तरह से मैंने अपना dusting कर रूटीन कर रखा है कि हर चीज मैं कभी ना कभी include कर लेती हूँ जो चीज़े डेली में नहीं होती तो two-three days में जिसकी turn आती जाती है वो चीज़ हम clean करते रहते हैं लाइक कि ये drawer section भी मैं daily में नहीं लेती हूँ लेकिन बाहर मैंने सोचा कि bookshelf clean के तो इसको भी clean कर देते और मैं dusting के लिए कोई solution वगरा यूज नहीं करती हूँ लेकिन कभी कभी मुझे जरुरत पढ़ती है like कि मेरे जो wooden furniture है उसकी थोड़ी shine अगर मुझे लगता है कि dusting से proper clean करने के बाद भी मुझे ऐसा लगता है कि लोग clean नहीं हो रहे हैं तो एक solution आता है उसका link में description box में जरूर दे दूँगी आप लोग चाहे तो से purchase कर सकते हैं वह बहुत ही अच्छा solution है आपके जो भी wooden furniture उनको एक दम new करने के और मैं उसको use करके कभी किसी दिन वीडियो में जरूर दिखाऊंगी और उससे काफी हैं ऐसा लगता है कि जैसे अभी आप लोग new लेकर आए हैं तो अगर आप लोगों को चाहिए हो तो आप लोग ट्राइज जरूर करिए का तो इसी तरह से मेरा थोड़ा सा रूटीन रहता है क्लिनिक से आने के बाद और साथ-साथ क्या होता है ना कि जो भी जरूरी नहीं है कि डस्टिंग यह मुझे अगर कोई चीज फैली हुई लगती है तो आप वो भी ठीक करते हुए चले जैसे यह स्रडी टेवल मेरे हस्बन रोज और आफिस का काम करते हैं शाम को नहीं रख पाते हैं चीज अपनी जगह पर तो यह का मेरा ही होता है कि मैं इसको टीक कर रखूं लैपटॉप अपनी जगह पर रखूं और आच्छे से वहां पर डस्टिंग करते उनकी चेर त्रॉपरली क्लीच करूं तो यह चीज़े भी बिन रखा हूँ अपनी ड्रेसिंग टेबल पर जो की काफी यूसफुल होता है यह से कभी भी आपको बहुत ड्रस्ट वगरा है तो आप उसमें फटा पर डाल सकते हैं को बिल्कुल अपने में जो डस्ट बीन है घर का उसमें जाने के जरुवत नहीं है रूम में एक डस्ट के लिए जो आपको चीजें रखनी है तो इसमें आप देखेंगे मैंने सिर्फ नॉर्मल चीजें नहीं मैंने कुछ चीजों को इंक्लूड किया है जो डेली मैं इंक्लूड नहीं करती हूं पर ये शेल्फ मैंने अपनी बेटी के टॉइस रखने के लिए ही मंगवाईती उसके बाद आप देखेंगे मैं इहाँ पर ड्रेसिंग जो यह वाला जो कैपिनेट है मेरे ड्रेसिंग का इसको आर्गिनाइज करने जा रही हूं इसमें क्या है कि मैं चाहती हूं कि मेरी जो भी मेरे कुछ डेली में चीजें चाहिए वो मुझे यहाँ पर मिल जाए तो सबसे पहले मैंने सको क् segunda यहां पर मैंने अपने हेर से रिलेटेड स्किन से रिलेटेड फ़ सारी चीजे मैंने याँ पर प्लेस की हैं और मैं आपको एक चीज और बताना चाहिए प्रोड्टर्टोक्ट के यहीं कब अपैर से करना है इससे आपके प्रोड़क्ट की जो वेस्टेज है वो कम होगी और आपको भी लगेगा कि मुझे इसको प्रॉपरली यूज़ करें नहीं तो हम लग चीजें खरीद लेते हैं और उसको प्रॉपरली यूज़ नहीं करते हैं और यह एक और्गिनाइजर जो मैंने बनाय और यह सारी चीज़ें मैंने यहां पर अच्छे से प्लेस कर दी है और पर्फ्यूम एक हैंडी यहां पर जरूर रखती हूं पड़ा फट पर्फ्यूम चाहिए तो वो मुझे मिल जाए और यहां पर यह पूरा कैबिनेट सेट हो चुका है मुझे ना टाइम नहीं मिल पाता है कि मैं रोज अपने स्किन की केर करूं तो मैं इहां पर अपना फेस देख रही थी मुझे बहुत जादा डर लग रहा था और मैंने एक वीडियो में आपके साथ शेयर किया तो मैंने सोचा क्यों ना इसका रिव्यू आपके साथ ही शेयर क मैंने उसको 15 मिनट्स रखा और कभी-कभी हमें अपने आपको पैमपर करना चाहिए आपको खुद को अच्छा लेगा कि यार हमारी शेकल दोड़ी अच्छी दिख रही है तो मैंने यह लगाया और जब मैंने इसको वाश किया रिजल्स बहुत अच्छे थे अब आप खु और मैं फड़ा फड़ ग्लो चाहिए फेस पे तो यह वो फेस पैक मुझे बहुत ही वड़िया लगा अगर आप लोग चाहें तो ट्राइ कर सकते हैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा फिर उसके बाद कोई भी फेस बैक लगाए तो अपने फेस को करना जरूरी है तो यहाँ पर मैंने कुछ जाधा चीज़ें नहीं लगाई है सिफ फ्रोज वाटर लगाया और मॉस्ट्राइजर अच्छे से अपने फेस नेक पर लगा लिया मुझे काफी रिफ्रेशिंग काफी अच्छा और हेल्दी ग्लोइंग स्किन लग रही थी जैस लग रही हूं जरूर बताएगा कुछ पिक्स भी मैंने आपर क्लिक की है तो कभी-कभी जब हम ऐसे करते हैं तो अपने आपको बहुत खुशी मिलती है अपना मन बहुत खुशी होता है और आपको स्ट्रेस लेवल भी कम होता है ऐसा जरूर आप लोग करके देखेगा आप आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आयोगा तो पसंद आयोगा तो प्लीज लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अगर कुछ हेलपफुल लगाओ तो प्लीज अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर भी कीजिएगा तो मिलती हूं आपसे नेक्स ुले बाबय! खो कि खुड़ से एग रजैने हैं में करता है।